नमस्कार किसान भाई, कैसे हैं आप लोग? मैं गोविंद पटेल और आप देख रहे हैं Kheti ki Pathshala यूट्यूब चैनल। अभी हाल ही में जो बारिश हुआ था, एक हल्का सा तूफान आई थी छोटी सी, जो कि अपना आंध्रा साइड थोड़ा टकराया था, तो उसका असर पूरे के पूरे भारत में देखने को मिला था। चाहे अगर हम बात करें अपने महाराष्ट्र की, यूपी की, या फिर जो हमारे छत्तीसगढ़, एमपी, सारे के सारे स्टेट में उसका असर देखने को। तो इससे ना एक चीज़ हुआ, जो जो भी भारी भारी फसल थी, जैसे कि अपना केला हो गया, इसके साथ साथ जैसे अपने अपना जो बैंगन वगैरह हो गया, तो ये जो फल से लदी वाली या फिर जो भारी भारी जो पौधे थे, मिर्च के जो पौधे हो गए थे, जो अच्छे से घेरे बना के रखे थे, तो ये जो पौधे हैं बहुत उनको नुकसान हुआ है। केला का तो पौधा फिलहाल गिर ही गया है, अपना जो अपना जो बैंगन का भी पौधे गिर गए हैं, मिर्च का भी पौधे गिर गया है। तो कोई भी फसल अगर एक बार ज़मीन में गिर जाता है तो उसके बाद उसको इस्टेब्लिश होने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, और ख़ासकर अगर फ्लावरिंग स्टेज या फिर जो अपना प्रोडक्शन के टाइम अगर गिरता है तो उससे तो किसानों को अच्छा खासा नुकसान हो जाता है। तो इसको इस्टेब्लिश करने के लिए है ना, तो सबसे पहले तो आप उसको सहारा दें। जैसे कि अपना केला वगैरह अगर टूट गया है तो उसको तो सहारा देना या ना भी देना कोई काम का नहीं रहता। लेकिन जैसे कि अपना ये जो बैंगन वगैरह हो गया, मिर्च वगैरह हो गया, तो इसको ना पहले आप उठा के उसको सहारा दें, मिट्टी वगैरह दें या फिर रस्सी वगैरह बांधें। सेकंड थिंग, इसके बाद हमको उसके जड़ को डेवलप करना जरूरी हो जाता है। क्या होता है कि जैसे ही पौधे गिरते हैं, छोटी छोटी जो जड़ें रहती हैं, मतलब मुख्य जड़ के बगल में जो छोटी छोटी सफ़ेद जड़ें रहती हैं वो टूट जाता है। कई बार जड़ भी टूट जाता है आसपास के। एक तो ना पौधे गिरने के बाद उसके जो आधारीय संरचना बिगड़ जाता है। उसके बाद अगर हम लोग उसको खड़े करते हैं तो खड़े करने के बाद पौधे को एक बार इस्टेब्लिश होने के लिए उसको अच्छा खासा टाइम लग जाता है। तो उसके लिए मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, उसमें आप बैलेंस न्यूट्रिशन दें। कहने का मतलब एन पी के तो आपको देना ही रहता है, खासकर आप उसमें अपना फास्फोरस की मात्रा को थोड़ा सा बढ़ाएं, नाइट्रोजन भी उसमें दें, पोटास भी दें। इसके साथ साथ आपको आयरन, जिंक, मैग्नीज और कॉपर, ये चारों चीज़ आपको देना रहता है। ये जो चारों चीज़ रहते हैं पौधे के जड़ के ना डेवलपमेंट के लिए इंपॉर्टेंट रहती है। पौधे की जड़ को बढ़ाने के लिए ये जो चारों चीज़ की ज़रूरत पड़ती है। इसके साथ साथ अगर हमको तने को भी थोड़ा मजबूत करना रहता है तो तने को ना मजबूत करने के लिए आप उसमें जिंक एक्स्ट्रा मिला दीजिएगा। तो ये चीज़ अगर आप पौधे को देते हैं तो उसके तने और जड़ भी मजबूत होंगे और उसके जड़ में नए नए जो सफ़ेद सफ़ेद जड़ रहती है, छोटी जड़, वो भी ना डेवलप होगी। इसके साथ साथ आप माइकोराइजा भी देते हैं तो माइकोराइजा का इतना असर आपको देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि माइकोराइजा का काम रहता है वो सफ़ेद जड़ निकलने के बाद उनके जो जड़ के सेल में पलते हैं, तो टाइम माइकोराइजा देने से उसको कोई आपको इतना अच्छा बेनिफिट नहीं मिलेगा। इसके साथ साथ रूट को ना डेवलप करने के लिए और बहुत से आपको मार्केट में मिल जाते हैं, आप देखिएगा। तो उसमें यही जो ना चारों और पांचों चीज़ ज़्यादा ज़्यादा ना मात्रा में रहता है, क्योंकि रूट को अच्छे से डेवलप होने के लिए ये चारों पांचों चीज़ की सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। तो अगर आपके भी ना फसल गिर गया है तो उसको आप तुरंत एक सहारा दीजिए, तुरंत उठा दीजिए, और उसके बाद इसका आप स्प्रे भी कर सकते हैं, तने पे ड्रिंचिंग भी कर सकते हैं। स्प्रे भी करते हैं तो पौधे उसको ऑब्जर्व करके ले लेगा। तो इससे ना क्या होगा कि जो पौधे जो स्ट्रेस में रहेगी उससे स्ट्रेस फ्री हो जाएगा, पौधे की जड़ अच्छे से डेवलप होंगे और फिर से आप अपने पौधे में प्रोडक्शन ले सकते हैं। आज के यार वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है कि आपने यार चैनल को तो सब्सक्राइब किया ही होगा। वीडियो अच्छा लगे तो आप कर दीजिएगा लाइक। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय भारत, जय हिंद।